अब देखो यार, Bhool Bhulaiyaa 3 के बारे में बात करने से पहले मैं एक चीज़ बहुत ही क्लियर कर देना चाहता हूं कि इस Movie का क्लाइमैक्स लिटरली ऐसा है कि पूरी Movie एक तरफ एंड इसका वो क्लाइमैक्स वाला सस्पेंस एक तरफ। हम पूरी Movie को अलग तरीके से जज कर सकते हैं जैसे हम बाकी मूवीज के Review करते रहे हैं, लेकिन जब बात आती है इसके क्लाइमैक्स वाले सस्पेंस की तो इस Movie को सिर्फ उस एक वजह से या तो बहुत ज़्यादा हेट मिलेगा या फिर बहुत ही ज़्यादा प्यार। क्यों बोला मैंने ऐसा, वो मैं इस वीडियो के लास्ट में बताऊंगा, क्योंकि इसमें एक हल्का सा स्पॉइलर डालना पड़ेगा। पूरा नहीं बताऊंगा, सिर्फ हिंट दूंगा फिर भी। लेकिन उसके पहले Movie के प्री क्लाइमैक्स तक बात कर लेते हैं। अगर Movie के पॉजिटिव्स की बात करें तो अगर इस Movie का नाम सिर्फ चेंज कर दो, Bhool Bhulaiyaa छोड़ के चाहे जो मर्जी रख दो
मुझे फर्क नहीं पड़ता।
एंड इसमें से आमी जे तोमार सॉन्ग निकाल दो, तो ये Movie बहुत अच्छी लगने लगेगी अपने आप ही। क्योंकि जब भी हम कोई Movie देखने जाते हैं तो हम अकेले नहीं जाते, हमारे साथ जाता है हमारी एक्सपेक्टेशंस का बैगेज। एंड उस पे अगर Movie किसी फिनोमिनल फ्रेंचाइजी का पार्ट हो तो ये बैगेज और ज्यादा भारी हो जाता है। एंड अभी तक का ये रिकॉर्ड रहा है कि मंजुलिका, चंद्रमुखी या फिर नागावल्ली, इनकी कहानी भले ही किसी भी लैंग्वेज में अगर एक बार पर्दे पे दिखा दी गई हो तो फिर उसके बाद जब भी उसका सीक्वल बना है तो कभी भी वो उसके फर्स्ट पार्ट के लेवल को पार नहीं कर पाया। पार करना तो दूर, वहां तक पहुंच भी नहीं पाया है। ये सेम चीज मणिचित्रथाजू के टाइम पे भी अप्लाई हुई थी जब उसका स्पिन ऑफ गीतांजलि बनाया गया। चंद्रमुखी पे भी हुई थी जब चंद्रमुखी टू बनाई गई, एंड अब सेम Bhool Bhulaiyaa पे भी एग्जैक्ट यही सेम चीज अप्लाई होती है। हालांकि ये हो तो Bhool Bhulaiyaa टू के टाइम पे भी गई थी, बट उस टाइम बहुत सारे रीजंस की वजह से वो Movie एक्सेप्ट कर ली गई थी। लेकिन Bhool Bhulaiyaa three is not acceptable as a part of Bhool Bhulaiyaa franchise. अब देखो, मैंने शुरू किया था पॉजिटिव से, लेकिन यही चीज नेगेटिव हो जाती है जब ये Bhool Bhulaiyaa की फ्रेंचाइजी में आ जाती है। You know सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या है, Bhool Bhulaiyaa Movie का सीक्वल बनाना ही सबसे बड़ी बेवकूफी है। वो कहानी अपने आप में एक होलसम कहानी है, एक साइकोलॉजिकल थ्रिलर है, उसकी एंडिंग एक फुल स्टॉप है। लेकिन वही बात है कि भाई लालच बुरी बला है, तो मिल्किंग करने के चक्कर में जबरदस्ती एक अच्छी खासी कल्ट क्लासिक की लेगेसी बर्बाद कर दी जाती है। अच्छा, आमी जे तोमार को मैं क्यों बोल रहा हूं निकालने के लिए, क्योंकि इस गाने का भी अपना एक मीनिंग है, कहानी है, एक एक पर्पस है। लेकिन इस Movie में इस गाने को जबरदस्ती नॉस्टैल्जिया के चक्कर में डाला गया है। ये सॉन्ग Bhool Bhulaiyaa Movie की स्टोरी टेलिंग का एक पार्ट था। Bhool Bhulaiyaa वन में मंजुलिका अपने साथी नर्तक से प्यार करती है, उसके लिए वो गाना गाती है। अवनी भी जब मंजुलिका बनती है तब भी वो अपने प्यार को याद करके ही ये गाना गा रही थी। इवन Bhool Bhulaiyaa टू में भी एटलीस्ट ये सॉन्ग थोड़ा सा ही सही जस्टिफाइड था कि चलो यहाँ पे अंजुलिका एंड मंजुलिका दोनों एक ही लड़के को पसंद करती हैं एंड उसके लिए ये दोनों गाना गा रही हैं। हालांकि वहां पे भी उतना फिट नहीं बैठता ये सॉन्ग, लेकिन फिर भी स्टोरी टेलिंग में चल जाता है थोड़ा बहुत। बट Bhool Bhulaiyaa 3 में इस सॉन्ग की पूरी स्टोरी टेलिंग ही गायब है। जब ये दोनों कैरेक्टर्स यहाँ पे सॉन्ग परफॉर्म कर रहे हैं तो इस पर्टिकुलर सॉन्ग का कोई पर्पस नहीं है यहाँ पर। इस जगह कोई भी दूसरा रैंडम सॉन्ग होता तो चल जाता। यहाँ तो ये दोनों किसी के प्रति अपनी चाहत दिखा ही नहीं रही हैं। मान लो ट्रेलर के अकॉर्डिंग वो सिंहासन के प्रति अपनी चाहत दिखा रही हैं, तो I am sorry but ये सॉन्ग उस हिसाब से शूट नहीं किया गया है। इस सॉन्ग की जो वीडियो शूट हुई है उसमें पूरा फोकस सिर्फ और सिर्फ Madhuri Dixit एंड Vidya Balan की डांस फॉर्म को दिखाने पे ही रखा गया है। विद्या एंड माधुरी के कैरेक्टर्स के वो पॉइंट ऑफ व्यू शॉट्स गायब हैं जो हमें ये बता सके कि वो दोनों सिंहासन को देख के अपनी फीलिंग बयान कर रही हैं। So for me this was the biggest disappointment of this film. बाकी यहाँ गाने को अच्छे से शूट किया गया है, काफी बढ़िया डांस किया है दोनों ने, कोरियोग्राफी काफी अच्छी है। बाकी अगर एक्टिंग की बात करें तो सबसे अच्छी एक्टिंग शायद साइड कैरेक्टर्स ने ही की है, हालांकि उनके हिस्से ज्यादा कुछ आया नहीं है करने को क्योंकि Movie के स्क्रीन प्ले में डायलॉग्स ही नहीं थे। Kartik Aaryan इस Movie में अक्षय कुमार को रिप्लेस करने की पूरी कोशिश करते हैं लेकिन कर नहीं पाते। इवन संजय मिश्रा साहब का एक डायलॉग भी है Movie में जब वो Kartik Aaryan के कैरेक्टर को खिलाड़ी कुमार कह के बुलाते हैं, just for reference. Well this movie proves कि कैसे एक डायरेक्टर ओवर कॉन्फिडेंस के चलते Madhuri Dixit एंड Vidya Balan जैसी मजी हुई एक्ट्रेसेस से भी ओवर एक्टिंग करा सकता है। इस Movie का पूरा का पूरा ठीक अगर फुटेगा तो सिर्फ एक आदमी के ऊपर, वो है डायरेक्टर Anees Bazmee साहब। बाकी कहीं कहीं Movie में टेक्निकल खामियां भी हैं। जब विद्या ये थ्रोन उठाती है तो Movie में इसका एक क्लोजअप शॉट भी दिखाया गया जो कि ट्रेलर में नहीं है, जहां पे उनके फेस पे सामने से उनके बाल उड़ाने के लिए जो ब्लोअर मारा जा रहा है। ऐसा होता है शूटिंग में जब हमें किसी कैरेक्टर के स्पेशली एक्ट्रेसेस के बाल ऐसे उड़ते हुए दिखाए जाते हैं किसी सीन में, तो सामने से एक बंदा खड़ा होकर ब्लोअर मार रहा होता है। तो जो डायरेक्टर साहब मेरे गुरु थे वो कहते थे कि ब्लोअर मारना भी एक आर्ट है, वो पूरे सीन का पर्सपेक्टिव चेंज कर सकता है। तो यहां पे जो ब्लोअर मारा गया है वो कंसिस्टेंट नहीं था, जिसकी वजह से उस क्लोजअप में जहां Horror पैदा होना चाहिए था वहां क्रिंज पैदा हो गया है। सिनेमा की भाषा में कहूं तो वो शॉट एन जी था, उसको रीशूट करना चाहिए था, ओके शॉट नहीं था वो। एक एक छोटी छोटी चीज गुड़ को गोबर कर सकती है। बाकी Movie में एक जवान का भी रेफरेंस था, वो बहुत अच्छे से इंटीग्रेट हुआ है, हंसी भी आई थी मुझे। एंड करने को इस Movie के बारे में काफी बातें की जा सकती है, लेकिन वो सब आप बाकी के रिव्यूज में देख ही चुके होंगे, सारी बातें सुन ली होंगी, तो रिपीट करके कोई फायदा नहीं है। हाँ, अब आते हैं क्लाइमैक्स वाले पार्ट पे। तो जो एल जी टी वी वाला एंगल यूज किया है Movie में, उसकी वजह से ही मैंने बोला था कि इस Movie को एक पूरे तबके की तरफ से प्यार भी मिल सकता है कि चलो हमारे कैरेक्टर्स का भी कहीं ना कहीं रिप्रेजेंटेशन हो रहा है, वहीं दूसरी साइड से हेट भी मिल सकती है। तो भाई आप देख लो आप किस कैटेगरी में आते हो। बाकी ये थे मेरे विचार इस Movie के बारे में, आपको क्या लगता है कमेंट्स में बताओ। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए सायोनारा।